नमस्कार आप सभी को। RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों, काफ़ी डिमांड थी सर अपने वनपाल वनरक्षक का एग्जाम कब होगा। तो देखिए दोस्तों, एग्जाम की बात करें तो अक्टूबर में आपका एग्जाम होने वाला है वन रक्षक का। वो आप ये भी कह रहे हैं सर एक दिन में होगा या फिर दो दिन लगेंगे। तो देखिए पेपर अलग होगा, सेकंड पारी हो सकती है, मतलब फर्स्ट और सेकंड पारी भी हो सकती है और दो दिन भी लिए जा सकते हैं। ठीक है, अब रही बात अपने सिलेबस की, तो दोस्तों सिलेबस आप सभी को पता है कि क्या-क्या सिलेबस है। अगर अभी भी आपको नहीं पता तो कमेंट करिए, मैं आपको डिटेल में बताऊंगा सिलेबस। तो अभी वैसे इस वीडियो में फेस टू फेस वाले में नहीं बता पाऊंगा। अच्छा दोस्तों, अगर जिनको भी पता है ना कि सिलेबस अपना ये है, तो सिलेबस में इस कदर डूब जाइए जिस कदर समुद्र में गोताखोर डूबता है। एक उदाहरण समझिए आप लोग, जिस प्रकार से गोताखोर जो है अपने मतलब फुल एक्सपीरियंस के बाद वो कैसे एकदम से गोता लगा देता है, मतलब एकदम से डुबकी डुबकी लगा देता है, वो किसी को पूछता है या फिर वो बिल्कुल विचार विमर्श बिल्कुल भी इधर उधर की नहीं करता, वो एकदम से कूद जाता है। तो अपने सिलेबस को एक समुद्र बनाइए और आप बनिए गोताखोर, और ऐसे उस सिलेबस में डूब जाइए कि एक दिन आपको भी उस सिलेबस का गोताखोर कहा जाए कि जब भी मन करे कि आज मुझे एक बार इस समुद्र का गोता लगाना है, मतलब सिलेबस का गोता लगाना है, तो आप जाओ ना, तब ऐसा ना लगे कि ये चीज़ मुझे पड़ी हुई नहीं है या मेरे पड़ी हुई नहीं है। ऐसा सिलेबस जो है अपना कंट्रोल करो, मतलब मैनेज करके बढ़िया अपने टाइम को मैनेज करके बढ़िया कर दो अपने सिलेबस को। आपका एग्जाम अक्टूबर माह में है और उससे पहले अगर आपके कोई एग्जाम है जैसे राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के हैं तो शायद अप्रैल मई में करवा लें, क्योंकि अभी नई वैकेंसी की भी डिटेल आ रही है, मतलब नोटिफिकेशन आ रही है, तो शायद अप्रैल में आपका एग्जाम करवा लेंगे, ऐसा लग रहा है, है ना। और बाकी और कोई एग्जाम है तो भी अपनी तैयारी को रेगुलर रखिएगा। अपनी तैयारी में नियमितता बहुत ज़रूरी है। अगर आपकी तैयारी में रेगुलरिटी नहीं है तो फिर आपकी कोई तैयारी नहीं है, है ना। तो नियमितता बहुत ज़रूरी है। भले ही उसमें आप किसी तैयारी में कम से कम आप तीन महीने दो, चाहे छः महीने दो, चाहे आठ दो, दस दो, है ना। तो चलिए दोस्तों, बाकी कोई इतनी ज़्यादा तो बात नहीं थी, लेकिन कुछ मोटिवेशन के साथ आज की वीडियो को समाप्त करता हूँ। आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।